हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे होंडा की Electric Activa की। इसके बारे में आपको मैं सारा कुछ बताने वाला हूँ, क्या क्या आपको इसमें फीचर्स मिल जाते हैं और क्या इसके स्पेसिफिकेशन होने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, यहाँ पर जो आप इसका मॉडल देख रहे हैं, ये होंडा की तरफ से न्यू Electric Activa होने वाली है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके बैटरी टाइप की। इसमें आपको दो तरह की बैटरी टाइप मिलने वाली हैं, एक फिक्स्ड और एक स्वैपेबल। ऐसे आपको स्वैपेबल स्टेशन हर जगह पेट्रोल पंप पर देखने को मिल जाएंगे। ऑलरेडी होंडा ने दोस्तों अपने बेंगलुरु में 23 ऐसे स्टेशन स्टैब्लिश कर दिए हैं, जहां पर आप अपनी बैटरी को ईजिली स्वैप कर सकते हैं। और जो फिक्स्ड बैटरी होगी वो सिर्फ आप अपने घर पे ही चार्ज कर सकेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, ऐसे कुछ स्टेशन होने वाले हैं जिसकी जो कॉस्ट है आपके बैटरी की परसेंटेज पर डिपेंड करेगी, कितनी आपने बैटरी को यूज़ करा है उसी के हिसाब से जो इसकी कॉस्ट आएगी वो इस मशीन पे आपको सारा डाटा देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको मैं दिखा भी देता हूँ कि कैसे आप बैटरी चेंज करेंगे। तो देख सकते हैं ऐसी कुछ आपको ये बैटरी मिलने वाली है, होंडा की बैजिंग आपको मिल जाएगी इसके ऊपर। तो ऐसे आपको इसको सिर्फ बूट स्पेस में ऐसे अंदर को डालना है और आप इजीली अपने स्कूटर को ऐसे इसके सॉकेट से कनेक्ट करके चला सकते हैं। और बात करूँ दोस्तों इसके प्राइस की, तो जो इस स्कूटर का प्राइस होगा स्वैपेबल वाली एक्टिवा का, इसका प्राइस आपको कम देखने को मिलेगा, अराउंड फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड। तो अब बात कर लेते हैं इसके लुक्स की। तो फ्रंट लुक्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, फ्रंट में आपको काफ़ी अच्छे दोस्तों यहाँ पर एलईडी में डीआरएल्स मिल जाते हैं, जिनका जो डिज़ाइन है यूनिक मिल जाता है। फ्रंट में यहाँ पर टेलीस्कोपिक सस्पेंशन भी दिए गए हैं। फ्रंट टायर साइज आपको 12 इंच का मिलेगा, जिसमें कि आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं ब्लैक कलर के, जो कि काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। बात करूँ दोस्तों रियर में, तो रियर की जो लुक्स है यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी पावरफुल हब मोटर इसमें मिल जाती है। अभी इसकी दोस्तों स्पेसिफिकेशन नहीं आई कि इसमें टॉप स्पीड कितनी है, लेकिन जल्दी आएगी तो आपको बता दूंगा। यहाँ पर फ्रंट में आपको चार्जिंग सॉकेट दिया गया है और यहाँ पर इसका जो लॉक है आप यहाँ पर देख सकते हैं, लेकिन इस लॉक में आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, स्मार्ट की का यूज़ देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको डिजिटल मीटर दिया गया है, जिसमें आपको टाइम, स्पीडोमीटर, बैटरी परसेंटेज सब कुछ दिखाएगा। बात करूँ दोस्तों सीट क्वालिटी की, तो सीट देख सकते हैं काफ़ी प्रीमियम आपको इसमें सीट मिल जाती है। यहाँ पर आपको होंडा E M I one E की बैजिंग मिल जाती है। दोस्तों आपको मैं बताना चाहता हूँ, होंडा कई सारे अपने Electric Scooter और बाइक लॉन्च करने वाला है नेक्स्ट ईयर। अभी सिर्फ यही वाले स्कूटर को उन्होंने रिवील करा है, जैसे ही बाकी मॉडल्स आते हैं आपको मैं दिखा दूंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फ्रंट में स्पेस की बात करूं तो आप यहां पर स्पेस देख सकते हैं, ऐसी कुछ स्पेस मिल जाएगी। अब चलते हैं इसके साइड लुक्स पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको सिंगल सस्पेंशन यहाँ पर रियर में दिया गया है और जो इसके फुट रेस्ट हैं वो आपको सिल्वर कलर में मिल जाते हैं। और यहाँ पर जो दोस्तों इसके ग्रैब हैंडल्स हैं वो आपको इसके नीचे की साइड यहाँ पर इसकी बॉडी के साथ ही इंटीग्रेटेड करे गए हैं। एलईडी लाइट में आपको इसकी टेल लाइट्स और इंडिकेटर्स दिए गए हैं। तो आप इस स्कूटर की दोस्तों ओवरऑल लुक देख सकते हैं। बात करूँ इसके लॉन्च की, तो इस स्कूटर का जो लॉन्च है आपको इंडिया में इस साल के एंड तक देखने को मिल जाएगा। और जो होंडा की इलेक्ट्रिक बाइक्स होंगी उनका जो लॉन्च है आपको 2024 में मिलने वाला है। और दोस्तों आपको मैं बताना चाहता हूँ, ये जो स्कूटर है सबसे पहले आपको साउथ साइड देखने को मिलेगा। यहाँ पर इसकी जो स्टेशन है ऑलरेडी स्टैब्लिश हो चुके हैं। उसके बाद होंडा धीरे धीरे बाकी इंडिया के जितने भी एरियाज हैं उन सभी में ये स्कूटर को लॉन्च करेगा स्वैपेबल वाले को, लेकिन जो फिक्स्ड बैटरी वाले होंगे वो आपको हर जगह देखने को मिल जाएंगे। तो अभी होंडा की Electric Activa को लेकर सिर्फ यही अपडेट आई थी। बाकी अगर आपको ये न्यू अपडेट आती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मैं आपको सबसे पहले बता दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.